आई होप आप लोग अच्छे से मेरी कड़ी दिख रही होगी किते सौप सौप मोटे मोटे पकोड़े और ये मस एक्तम मूँ में घुल जाने वाली आज हम बनाने जा रहे हैं करी पकोड़ा और राइस मैं आप लोगों को करी पकोड़ा की रसी बताऊंगी ओभी अपने स्टाइल में देखिए यह है करी पकोड़ा के लिए मैंने जो लिया यह बेसन लाल मेज नमक हल्दी धनिया पॉड़र और थोड़ा सा जीरा पॉड़र यह आप अपने टेश के वेस पर डाल सकते तो आपको खाना पसंद है यह जो बनेगा इसमें हम मठा डालेंगे अगर आपके मठा नहीं है चार्च नहीं है तो आप दही यूज करके इसका घोल बनाके इससे कड़ी बना सकते हैं चिक है और सेकिंड यह मैंने लिया है इतना बेसन ये है कम से कम एक कटोरी डेढ कटोरी बेसन इसमें हम इसमें हम पकोड़े बनाएंगे जो कड़ी में डलते हैं ये है कसूरी मेथी नमक हल्दी और ये है बेकिंग सोडा ना कि बेकिंग पॉड़ा अगर आपके बाद बेकिंग पॉड़े डाल सकते हैं वो थोड़ा ज् इंसाइ चीजों को हम इस पकोड़े वाले बैटर में मिला के एक स्मूज सा पकोड़ वाज़से आप पकोड़े बनाते हूं उस तरीके का एक बैटर बना लेंगे चीक है और मैं इसे बना के आपको दिखातू कि कैसा बैटर बना रहा है बेट यह रेखिए इसका मैं वह बना के दिखाते हैं यह देखिए मैंने इसका एक स्मूज सा पकोड़े वाला बैटर बना लिया है इसको हम थोड़े रखेंगे इसको हम अपने बेशन वाला जो मठे का गोल बनाना है इसमें वह गोल बना लेंगे इसमें हम सारा मठ्था डाल देंगे चार्ज और इसका गोल ब देखे यह तो तेल जसी गरम हो जाए इसमें हम राही डाल देंगे लोग बहुता इसी डालते हैं तो अड़ी पट्टा नसिर राही डाल कि और बश्मी और फिसमें और इसमें यह देखिए मैंने यह अद्रक और सब्सकोर शर्ट नसन को कूट के रखा है यह थोड़ा अद्र यह देखिए मैंने सारा डाल दिया है इसमें डालने के बाद यह जो भूल था तो फुरा हिलाएंगे और इसके अंदर इसको डाल देंगे यह जितना हमने डाला है इतना ही हमें पानी रहते दाना श्कुराइब यह देखिए अब आपलब सुझाने इतनी पदली कडी तो यह जितना मैंने डाला है इसका यह आधा होगा तभ ही यह कड़ी बनेगी इसको हमें विल्कुल स्लोप लेंगे अभी पहले से हमें तेश्ट आज पे इसको खोलाना है तो इसको आज्यम कोले ज़ती हैंगे बीट जैसे यह खौल के उपर आएगा फिर इसमें हमें इसको हमें स्लो आज कर देना बिल्कुल मीडी बिल्कुल स्लो और इसको स्लो छोड़ देना जितनी देर आप इसे पकाएंगे कम से कम देड़ घंटे तक गडी को पकाया जाता है जब यह आधी हो जाई गडी तब हम इसमें चले में आपको अब मैं पकोड़े बना कर दिखाते हैं यह देखिए हो फोड़ा तेल हमारा बहुत ज्यादा गरमता है इसकी ज्यादा लाल हो गया है यह देखिए हमारे सारे पकोड़े बनके रेडी हो गए है यह देखिए किते सॉफ्ट सॉफ्ट है आप आप सोचूंगे इतने डापकी हो रहे हैं तो मैंने इसमें बेकिंग सोड़ा डाला था नहीं बटाया था कि आप अगर बेकिंग पॉटर टालेंगे तो ज़्यादा चलिए और मैं आपको कड़ी दिखा दू यह देखिए कड़ी भी हमारी खॉल गई है अच्छे से इसमें बॉइल आ गया है यह देखिए किता बड़िया बॉइल आ गया है और इसकी तो बहुत अच्छी आ रही है यह थोड़ी सी गाड़ी भी दिख रही है और इसमें छोटे-छोटे चंक से दिख रहे है न आपको तो आप यह मां सोचे का कड़ी ऐसी रहेगी फटी-फटी सी ऐसा नहीं हो गई जब गाड़ी हो चाएगी तो अपने आप अच्छी हो चाएगी और जितना है यह दिख रैप इसका हमें आदा गना अभी और भी हमें गाड़ा करना है कम से कम हमें डेढ़ घंटे तक पकाना है जितना जादा पकेगी कड़ी उतनी ही टेस्टी वनेगी मैक्सिमम आप आदा एक घंटा तो पकाईए पकाईए इतना अगर पकाएँगे तो आपकी कड़ी सबसे च्छी चीक है चलिए ये गाड़ी हो जाए कड़ी तब मैं आपको दिखाती हूँ इसमें पकोड़ी डालकर की ये कैसी दिखती है ये देखिए हमारी कड़ी एकदम पक चुकी है ये देखिए ये तनी गाड़ी है ना आप लोगो पतली दिख रही होगी पट ये काफी है क्योंकि इसमें अभी हम पकोड़ी डालेंगे जो कि पकोड़ी डालते ही और ये ठंडी हो जाएगी तो और गाड़ी हो जाएगी तो मैं आपको पकोड़ी डाल के दिखाते हूँ वेट यह देखिए, मैंने पकोड़े डाल दिये इसमें, और एक तरब मैंने इसका तड़का बना लिया, यह तेल गरम किया है, इसमें जीरा, दो लालमिच, और करस्मीरी जो लालमिच होती है ना, वो हम डालेगी, उपमी कुल कलर के लिए, और उपर से हिंग, यह बेसन है, तो बे साइटिसिंग के लिए अच्छा होता है, इसमें हिंग डालके, मैं इसे, अपनी कड़ी में एड करके, आपको दिखाती हूँ, यह देखिए, आपको दिख ग्या होगा, मैंने इसे कड़ी में एड कर दिखा, अपने तड़के को, और साथ में, यह मैंने कशुरी मेथी जो दिखा, कशुरी मेथी उसको रोस्ट किया, और क्रॉस्ट के लिए उसमें एड कर देखिए, अब से मिलाने हूँ, आई मैंने गैस बननी कर यह, विए गैस अन ए मीडी, यह दिख्ये, I hope आप लोग अच्छे से मेरी कड़ी दिखरी होगी, किते सौप्ट सौप्ट मोटे मोटे पकपोडे, और यह मस्त एक्तम मूँ में घुल जाने वाली कड़ी, आप लोगो वाद पसन आई होगी, अगर मेरी कड़ी की रासी पे आप लोगो अच्छे लगी, तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर जलू कीजिएगा, और इसके साथ हम खाएंगे प्लेन राइस, और अगर आपको इसे खाते में मुझे देखना है, तो मेरी दूसरे चैनल पे जाके विजिट कीजिएगा, उसका जो लिंक है मैं डिस्क्रेप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगी, and thanks for watching, और कोई भी गलती है, तो उसके लिए sorry, क्योंकि मैं नहीं हूँ, मुझे वीडियो शूट करनेते अच्छे से नहीं आती है, और मैं खुदी सूट करत So, okay bye dosto, love you all!